नमस्कार साथियों, Shiksha IAS institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और हम आपके सामने उपस्थित हो चुके हैं simple interest के पार्ट टू के साथ। अपन ने simple interest पार्ट वन में लगभग 22 से 23 क्वेश्चन कर लिए थे। अब आगे के जो क्वेश्चंस हैं अपन इस पार्ट में करेंगे और सारे क्वेश्चन की अप्रोच सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला question, twenty fourth question, type eight तक लास्ट क्लास में कर लिया था। टाइप नाइन में जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कहता है देखिएगा, किसी निश्चित समय के बाद मूलधन और मिश्र धन का अनुपात ना पाँच अनुपात छः हो जाता है। तो वो कहता है कि आठ वर्ष बाद उनका अनुपात एक अनुपात दो है। ये ये रुपए नहीं है, अनुपात में दिया है, ये एक अनुपात दो हो जाता है। तो ब्याज की दर ज्ञात करें। देखो क्वेश्चन को पहले समझो। आप ना बैंक गए, कितने समय बाद नहीं पता, निश्चित समय बोल रहा है। तो प्रिंसिपल का और मूलधन, मूलधन और मिश्रधन मतलब प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो है ना वो कितना है, फाइव इज टू सिक्स, पाँच अनुपात छः। कुछ समय बाद जब आप मान लो बैंक गए, कुछ रुपया आपने क्या किया, दे दिया, जमा कर दिया, मान लीजिए दस हजार रुपए आपने बैंक में जमा कर दिए, उसके कुछ सालों बाद आप फिर से बैंक गए, कितने साल बाद नहीं पता, जमा करने के कितने साल बाद नहीं पता, कुछ साल बाद, तो मूलधन और मिश्रधन का अनुपात कितना है, पांच अनुपात छह। अब यहां से जब अभी गए ना, उसके आठ साल बाद यदि आप जाते हैं, आठ साल बाद, तो ये अनुपात कितना हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। मूलधन और मिश्रधन का प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो कितना हो गया, वन इज टू टू। तो वो कहता है कि ब्याज किस हिसाब से लग रहा है, ब्याज की दर ज्ञात करो। चलो बड़े प्यार से समझना। हम मानते हैं आपने जमा कर दिया, मान लो दस, एक हजार रुपए बैंक में एक हजार जमा कर दिए। अब आप गए कुछ साल बाद, अनुपात कितना है, पांच अनुपात छह बोलता है, ठीक है। रुपए में पूछोगे ना कुछ साल बाद कितना रुपया जमा किया था, जमा कितना किया था सिर्फ ये बताओ, ब्याज मत बताओ।
तो वो बोलेगा भाई एक हज़ार जमा किए थे आप, एक हज़ार जमा किए थे। पाँच साल बाद जाओगे तो पूछोगे कितना रुपया जमा किया था, तो बोलेगा एक हज़ार, क्योंकि एक हज़ार ही किए थे आप। दस साल बाद एक हज़ार, आपने एक हज़ार जमा किया था। आप ब्याज की बात ही नहीं कर रहे, आप ये पूछ रहे हो कि हमने कितना जमा किया था, मूलधन कितना है, प्रिंसिपल कितना है। तो प्रिंसिपल आप कभी भी जाओ वो तो उतना ही बोलेगा ना, एक हज़ार ही बोलेगा, ब्याज बढ़ते जाएगा, ब्याज बढ़ते जाएगा। लेकिन यहां पे देखो क्या है, आप पहले गए उसके आठ साल बाद जा रहे हो तो प्रिंसिपल क्या हो रहा है, रेशियो में कम हो जा रहा है। देखो पांच यूनिट था, अब कितना यूनिट है, एक यूनिट। प्रिंसिपल तो हर बार वही होना चाहिए ना, प्रिंसिपल तो वही होना चाहिए, तो वही नहीं है। जैसे पाँच यूनिट था, यहाँ एक यूनिट हो गया, तो इसको नो, इन दोनों को क्या करते हैं, सेम करते हैं। एक को पाँच बना लेते हैं। कैसे बनाएंगे, पाँच का गुणा करके, तो कितना आ जाएगा, ये जो रेशियो है ये कितना आ जाएगा, प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो। यहाँ तो ठीक है पाँच अनुपात छः है, इसको सेम कर लिया, पाँच एकम पाँच और पाँच दूना दस, पाँच दूना दस। अब देखो प्रिंसिपल कितना है, पाँच यूनिट, अमाउंट कितना है, दस यूनिट। ये बताओ पहले अमाउंट छः था, अब कितना हो गया, दस, कितना यूनिट बढ़ गया, चार यूनिट नहीं बढ़ गया। कितने साल में, आठ साल में। यहां पे गए, इसके आठ साल बाद गए, तो आठ साल में, आठ साल में एसआई कितना है, चार यूनिट नहीं है, चार। आठ साल का एसआई कितना है, चार यूनिट। और आप जानते क्या हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे निकाला जाता है भाई, एक साल का एसआई, एक साल का एसआई बटे पी इंटू हंड्रेड। पी तो पता है कितना है, पी पाँच है, पाँच है। एक साल का एसआई कितना होगा, आठ साल का चार, तो एक साल का एक बटे दो नहीं हो जाएगा, चार बटे आठ मतलब एक बटे दो। एक साल का एसआई एक बटे दो, पी कितना है, पाँच इंटू हंड्रेड, पाँच दूना उल्टा हो जाएगा ना, पाँच दूना दस, हंड्रेड परसेंट। आर की वैल्यू कितनी आ गई, दस परसेंट। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। क्या था, सिर्फ प्रिंसिपल सेम करना है। अब देखो, और यदि फॉर्मूला लगाना चाहते हो ना तो ऐसा करो, हम क्या जानते हैं, P R T upon hundred is equal to S I, यही जानते हैं ना। एस आई साधारण ब्याज कितना आया, चार आया, चार नहीं आया, कितने प्रिंसिपल पे, पाँच, पाँच पे। आर निकालना है, टाइम कितना लगा यहाँ से यहाँ जाने में, आठ, बस यही बात थी। आर की वैल्यू कितनी आ गई, एक बटे दो, चार से डिवाइड कर दिया एक बटे दो, ये हंड्रेड ऊपर और ये पाँच नीचे। ये देखो सेम यही वाली कंडीशन नहीं आ गई, एक बटे दो गुणित सौ बटे पाँच, वही वाला है। डायरेक्ट कितना आ गया, दस परसेंट आपका राइट आंसर है। ये फॉर्मूला कहा है, है ना, हमने याद करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद करेंगे। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, एक साल का साधारण ब्याज बटे प्रिंसिपल इंटू हंड्रेड परसेंट। चलिए सेम टाइप का क्वेश्चन ये है, इसको बनाने की कोशिश करेंगे। बस ये अनुपात है, याद रखिएगा, इंग्लिश में सही लिखा है, यहाँ रुपए रुपए हो गया है गलती से, रुपए नहीं है, क्या है, रेशियो है। Five is to six, two is to six, three. तो चलो आप देखो सर, प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो है वो पहले था फाइव इज टू सिक्स, अब कितना हो गया टू इज टू थ्री। हमको ये बताओ, आपको तो ये बात पता है बहुत अच्छे से कि ये प्रिंसिपल सेम होना चाहिए, सेम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे पाँच है, यहाँ दो है। सेम करने के लिए क्या करते हैं, इस दो का गुणा इधर और इस पाँच का गुणा इधर। अब जो प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो है वो कितना आ गया, पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, प्रिंसिपल तो दस दस आ गया, अमाउंट छः दूनी बारह, पाँच दिया पंद्रह। अब देखो अमाउंट कितना बढ़ गया, तीन यूनिट, कितने साल में, छः साल का एसआई, यहाँ से यहाँ साधारण ब्याज कितना बढ़ गया, छः साल का साधारण ब्याज तीन यूनिट, तो एक साल का कितना निकलेगा, फिर वही बात है तीन बटे छः मतलब एक बटे दो। तो आपको क्या निकालना है, ब्याज की दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट, एक साल का साधारण ब्याज बटे प्रिंसिपल इंटू हंड्रेड परसेंट, बीस पंचे सौ, आंसर कितना आया, पाँच परसेंट, इसका राइट आंसर है भाई। चलिए सेम एज इट इज पिछला क्वेश्चन ही था, सिर्फ डेटा चेंज किया है, पूरा का पूरा अप्रोच वही है। इस क्वेश्चन को बनाएंगे, सारे बच्चे बनाइए। देखिए क्या है, प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो कितना है, फोर इज टू फाइव, और तीन वर्ष बाद कितना हो जा रहा है, फाइव इज टू सेवन। तो कितना आएगा सर, फोर का मल्टीप्लाई यहाँ कर लेंगे क्योंकि इन दोनों को सेम करना है ना, फाइव का यहाँ कर लेंगे। तो प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो कितना आ गया, पाँच चौक बीस, पाँच पंच पच्चीस, पाँच चौक बीस, सात चौक अट्ठाईस, बीस बीस सेम सेम नहीं हो गया, और सेम ही तो करना है क्योंकि प्रिंसिपल तो हर साल वही होगा, कभी भी आप जाओ। तो अब देखो कितना यूनिट बढ़ गया, तीन यूनिट। कितने साल में, तीन साल में। तीन साल का एसआई कितना है, तीन यूनिट, तो एक साल का एक यूनिट। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या जानते हो, एक साल का एसआई बटे प्रिंसिपल इंटू हंड्रेड परसेंट, यही बताया था ना। तो एक साल का एसआई कितना है, एक साल का एसआई एक रुपये, प्रिंसिपल कितना है बीस इंटू हंड्रेड परसेंट, बीस पंचे सौ, आपका आंसर कितना आ गया, पाँच परसेंट आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टाइप, बड़े प्यार से देखेंगे, एकदम अच्छे से समझना, कंसेप्ट पहले अच्छे से समझो, फिर तो क्वेश्चन तो अपन बना ही लेंगे। क्या कहता है, एक व्यक्ति निश्चित धनराशि एक निश्चित साधारण ब्याज की दर पर चार साल के लिए निवेश करता है। कोई व्यक्ति है वो ना पी रुपए निवेश कर रहा है, कितने ब्याज की दर पर, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर पे मान लेते हैं। अब rate of interest R percent है, कितने साल के लिए, टाइम है चार साल। यदि ब्याज की दर को, ब्याज की दर पांच परसेंट कम हो, ब्याज की दर ना ये आर परसेंट है ना, इससे पांच परसेंट कम हो, ये लो ब्याज की दर पांच परसेंट कम हो तो उसे चार सौ रुपए कम प्राप्त होते हैं। अब देखो एक साल में पांच परसेंट कम, हर साल पांच परसेंट कम होगा, एक साल में पांच परसेंट कम हो जाएगी तो अगले साल भी पांच परसेंट कम हो जाएगी। हर साल पांच परसेंट कम होगी, पहले साल पांच परसेंट, दूसरे साल पांच परसेंट, तीसरे साल भी पांच परसेंट और चौथे साल भी। मतलब जितनी भी थी आर थी, आर थी पहले साल, उससे पांच परसेंट हर साल कम हो गई। तो पांच परसेंट पहले, दूसरा, तीसरा, तो पांच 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 करके चार साल में पांच चौक बीस परसेंट कम नहीं हो गया हो गया। कितना कम हुआ है परसेंट में? ब्याज कितना कम हुआ है? हर साल पांच परसेंट, आज इस साल पांच परसेंट, फिर पांच पर पांच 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 करके कितना परसेंट कम हो गया? पांच चौक बीस परसेंट कम हो गया। बीस परसेंट कम हुआ है, रुपए में कितना कम हुआ है? रुपए में कितना कम प्राप्त हो रहा है? परसेंट में तो बीस परसेंट कम मिल रहा है, रुपए में कितना मिल रहा है? जितना भी मिल रहा है उतना इसकी वैल्यू होगी। रुपए में चार सौ रुपए कम मिल रहे हैं और परसेंट में बीस परसेंट कम मिल रहा है ना, बीस परसेंट की वैल्यू चार सौ, तो एक परसेंट की वैल्यू बीस दूना चालीस, कितना रुपया? बीस रुपया। आपको पूछा क्या है? तो वह राशि ज्ञात करें, मतलब प्रिंसिपल ज्ञात करें, मतलब हंड्रेड परसेंट ज्ञात करें। हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा? दो हजार नहीं हो जाएगा। तो आंसर कितना आया? बी की value two thousand is the right answer. देखो क्या है, एक साल में पांच परसेंट तो हर साल उतना ही कम होगा। ब्याज की दर पांच परसेंट कम होती तो चार साल में पांच चौक बीस परसेंट कम हो गई। बीस परसेंट परसेंट में कम हुई है, रुपए में कितनी कम हुई है? चार सौ रुपए। सेम यही क्वेश्चन अगला है, इसको पढ़िए आप खुद से और बनाने की कोशिश करें। क्या कहता है? A person invest a certain sum of money at certain rate of interest for eight years. If rate of interest was five percent per annum more than the previous one, पूरा अच्छे से लिखा नहीं, यदि ब्याज की दर पांच परसेंट अधिक होती तो उसे पांच सौ रुपए अधिक प्राप्त होते। ब्याज की दर ना पहले से पांच परसेंट अधिक होती तो जितनी भी थी उससे पांच परसेंट अधिक होती। एक साल में पांच, हर साल पांच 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 परसेंट करके आठ साल में कितना परसेंट अधिक हो जाती? एक साल में पांच परसेंट अधिक तो आठ साल में आठ पंचे चालीस परसेंट नहीं हो जाती। तो कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है परसेंट में? चालीस परसेंट। चालीस परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है, रुपए में कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है? आठ सौ रुपए। बोलो हाँ या ना? सर बिल्कुल सही बात है। तो चालीस दूना अस्सी, एक परसेंट की वैल्यू बीस, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? बीस के आगे दो जीरो चिपका दिया, इसका आंसर भी कितना है? टू थाउजेंड रुपीज। इसका भी राइट आंसर है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हम्म, ये क्वेश्चन थोड़ा बढ़िया है, बड़े प्यार से देखना।
ग्यारह परसेंट साधारण रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया है? पहले ग्यारह परसेंट था, अब हो गया साढ़े सत्रह परसेंट। तो एक वर्ष व्यक्ति की वार्षिक आय एक साल में ना इतना रुपए बढ़ जा रहा है। एक साल में रुपए में कितना बढ़ गया? रुपए में one zero seven one point two zero rupees इतना बढ़ गया एक साल में। अब देखो रुपए में तो इतना बढ़ गया, परसेंट में कितना बढ़ा? ग्यारह पहले था, अब साढ़े सत्रह हो गया, तो साढ़े छः परसेंट नहीं बढ़ गया, साढ़े छः परसेंट। आप बताओ सर, ग्यारह परसेंट था, अब साढ़े सत्रह हो गया, तो साढ़े छः परसेंट बढ़ा है। हम बोलेंगे बिल्कुल सही बात है, साढ़े छः परसेंट बढ़ा है। अब पांच वर्षों के लिए दस परसेंट की दर से उस राशि पर, उसी राशि पर, उसी प्रिंसिपल पर, उसी मूलधन पर, तो पहले मूलधन नहीं निकालना पड़ेगा। तो साढ़े छः परसेंट की वैल्यू ये, तो एक परसेंट की वैल्यू बताओ one zero seven one point two zero upon six point five. अब देखो ये पॉइंट वॉइंट का चक्कर अपन हटा देते हैं, तो कैसे करेंगे? One zero seven one two zero upon sixty five. ये पॉइंट के बाद दो संख्या है ना, तो इधर एक के आगे दो जीरो नीचे, यहाँ नीचे एक संख्या है ना तो ऊपर एक जीरो। चलो अब अपन ऐसा डायरेक्ट कर लिए और यही लिखते हैं। एक परसेंट की वैल्यू ये आ गई, प्रिंसिपल ये आ गया, तो हंड्रेड परसेंट क्या आ जाएगा? इसके आगे दो जीरो नहीं चिपका देंगे हंड्रेड परसेंट के लिए, तो दो जीरो चिपका दिया। ठीक है सर। अब देखो ये ये कैंसल, हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल कितना आ गया? इतना आ गया। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसी राशि पर पांच वर्षों के लिए दस परसेंट की दर से हर साल कितना? दस परसेंट। तो देखो यही राशि है प्रिंसिपल one zero seven one two zero और एक जीरो को और चिपका देते हैं तो ये अपॉन सिक्सटी फाइव। इस राशि पर दस परसेंट की दर से दस परसेंट कितने साल के लिए? पांच साल के लिए। पांच साल के लिए साधारण ब्याज निकालना है। इस राशि पर दस परसेंट की दर से पांच साल का साधारण ब्याज, देखो पी आर टी, मूलधन, दर, समय, दस पंचे पचास, पचास दूना तेरह पंचे पैंसठ, तेरह पंचे पैंसठ नीचे आ गया, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अट्ठे एक सौ चार, तीन बचा इकतीस हो गया ना, तेरह दूना छब्बीस, चार और एक पाँच, बावन हो गया, तेरह दूना छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, तेरह चौक बावन और डबल जीरो, पाँच दूना दस, एक zero cancel, eight two four zero आपका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है भाई। चलिए उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। देखो यहाँ पे क्यों नहीं कटाया, हमको हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल निकालना ही नहीं है, उस मूलधन पर इतना परसेंट निकालना है ना, तो मूलधन क्यों निकालें हम, क्यों मेहनत करें, हम डायरेक्ट लास्ट में कैंसिल करेंगे। चलिए नेक्स्ट, नया टाइप है, बड़े प्यार से समझना, एकदम प्यार से समझ के अच्छे से देखिएगा, बहुत बार पूछा गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या है, साधारण ब्याज की किसी दर से कोई धनराशि दो वर्षों में 600, कोई धनराशि है पी है, दो वर्षों बाद इतनी हो गई, इतनी हो गई मतलब उस वो धनराशि में, वो मूलधन में ब्याज जुड़ा होगा और ब्याज जुड़ के वो इतनी हो गई, मतलब अमाउंट है दो साल में इतनी हो गई और दस साल में, दस साल में अमाउंट इतना हो गया, तो दो साल में कितना रुपया मिला 600 और दस साल में एक हजार मिला, हाँ या ना? तो ये बताओ ये अमाउंट है, अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एसआई, कितने साल का, दो साल का। और ये क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एसआई, कितने साल का, आठ साल का। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, यहां से यहां में क्या डिफरेंस है sir? Principal S I two, S I two इसमें भी है, लेकिन अच्छा ये आठ साल का नहीं दस साल का होगा ना, क्योंकि अमाउंट दो साल का है, मिश्रधन दो साल का तो दो साल का ब्याज, अमाउंट दस साल का है ना, मिश्रधन दस साल का है तो दस साल का ब्याज लगा होगा। लेकिन यहां से यहां कितने का ब्याज लगा होगा, यहां दो साल का ब्याज लगा है, यहां दस साल का, तो डिफरेंस कितना आया, आठ साल का साधारण ब्याज, simple interest, और कितना है वो इन दोनों का डिफरेंस चार सौ रुपये। कितना रुपया है, चार सौ रुपये। क्यों? क्योंकि यहां दो से दस जाने में ए टू के बाद ए थ्री आया होगा, ए फोर आया होगा, A five, A six, A seven, A eight, nine और फिर टेन। इसके बाद एक साल का, दो साल का, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ साल का ब्याज लगा है। दोनों में कितना डिफरेंस है? आठ साल का साधारण ब्याज लगा है और डिफरेंस रुपए में कितना है? चार सौ रुपए। आठ साल का साधारण ब्याज बराबर चार सौ रुपए, तो एक साल का साधारण ब्याज कितना होगा ये बता दो। आठ पंचे चालीस, पचास रुपए नहीं हो जाएगा एक साल का ब्याज? आप बोलोगे हाँ सर बहुत बढ़िया, पचास साल, पचास रुपए ही होगा। अब हम बड़े प्यार से देखें तो ये ए टू है, मतलब दो साल का साधारण ब्याज simple interest लगा है, दो साल का simple interest, मतलब यहां मूलधन से प्रिंसिपल से यहां आने में दो साल का ब्याज लगा होगा, यहां आने में दो साल का ब्याज लगा है simple interest, दो साल का simple interest लगा है, हर साल पचास रुपए लगता है, तो पचास रुपए यहां भी लगे होंगे, पचास रुपए यहां भी लगे होंगे, टोटल यहां से यहां आने में पचास और पचास, सौ रुपया तो ब्याज लग गया, सिर्फ और सिर्फ ब्याज सौ रुपया लगा है, ब्याज सिर्फ सौ रुपए लगा है, सौ रुपए ब्याज लग के छह सौ हो गया मिश्र धन, तो मूलधन पांच सौ नहीं होगा? आप ही बताओ, पांच सौ होगा, तभी तो पांच सौ का ब्याज लगा पचास रुपए, फिर पचास रुपए, तो सौ रुपए ब्याज लग के छह सौ हो गया, हाँ या ना? तो मूलधन कितना आया? पांच सौ रुपए। ये आंसर नहीं है, ये आंसर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मूलधन कितना दिया है? छह सौ, ये आंसर कभी भी नहीं हो सकता। चलो ठीक बात है सर। अब अगला, ब्याज की दर निकालें। ब्याज की दर हम क्या जानते हैं? Rate of interest R percent बराबर एक साल का ब्याज, एक साल का ब्याज कितना है? पचास रुपए। मूलधन नीचे पी होना चाहिए, पी कितना है, प्रिंसिपल कितना है, पांच सौ इंटू हंड्रेड परसेंट करते हैं ना, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, पाँच दाहम दस परसेंट और पाँच सौ ऑप्शन नंबर ए में है। आपका कौन सा ऑप्शन सही है? Option number A. चलिए देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, आपको बस थोड़ा सा ध्यान रखना है। यदि समझ में आ गया है तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएंगे। देखिए क्या कहता है? एक निश्चित धनराशि समान वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर हर साल ब्याज की दर वही है, चार साल में इतना और सात साल में इतनी हो जा रही है, तो वह धनराशि कितनी है? प्रिंसिपल निकालना है। चलो देखो, प्रिंसिपल होगा चार साल में और सात साल में। चार साल में कितना हो गया? छह हजार रुपए। और सात साल में कितना हो गया? छह हजार सात सौ पचास रुपए, है ना। तो ये बताइए, ये चार साल से सात साल, इन दोनों के बीच में ब्याज कितना लग गया, कितना simple interest लगा, इंटरेस्ट कितना लगा? तो आप कहेंगे सात सौ पचास रुपए, सेवन फिफ्टी रुपीज। कितने टाइम ड्यूरेशन में? चार से सात साल के लिए तीन साल का, तीन साल का एसआई इतना है, तो एक साल का एसआई कितना हो जाएगा? आप कहेंगे ढाई सौ रुपये हो जाएगा। डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? ढाई सौ रुपये। मतलब हर एक साल ढाई ढाई सौ रुपये ब्याज लगता है। सिम इंटरेस्ट कितना लगता है? ढाई सौ रुपये। यहां आने के लिए एक, दो, तीन, चार साल का ब्याज पच्चीस सौ एक साल में, पच्चीस सौ नहीं ढाई सौ, तो चार साल में कितना? पच्चीस चौक सौ, एक हजार का ब्याज लगा है सर चार साल में। पच्चीस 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 करके ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, एक हजार का ब्याज लगा और ब्याज लग के कितना हो गया मिश्र धन? छह हजार। छह हजार हो गया एक हजार के ब्याज के साथ, तो मूलधन कितना रहा होगा? पांच हजार नहीं रहा होगा, ढाई सौ, बावन सौ पचास, फिर ढाई सौ, पचपन सौ, फिर ढाई सौ, संतावन पचास, फिर ढाई सौ, छः हजार। तो कितना आंसर आ गया? ऑप्शन नंबर डी पांच हजार इसका राइट आंसर है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। बस इसमें अगर पूछता कि रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालो, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आप क्या जानते हैं भाई? सर एक साल का साधारण ब्याज बटे पी इंटू हंड्रेड परसेंट नहीं करते हैं अपन, तो एक साल का साधारण ब्याज कितना है, simple interest कितना है ढाई सौ, प्रिंसिपल कितना है पाँच हजार इंटू हंड्रेड परसेंट, बस इतनी सी तो बात थी। जीरो से जीरो, पचास पंचे चलो उम्मीद करते हैं ये बात आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऐसा ही क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, तीन साल में इतना और पांच साल में इतना, तो दो साल का ब्याज नहीं लग गया, तीन और पांच के बीच में कितना रुपया लग गया, एक पाँच सौ बीस से छह सौ कितना लग गया, अस्सी का ब्याज लग गया दो साल में। तो एक साल में कितना ब्याज लगा है, एक साल का साधारण ब्याज चालीस रुपए नहीं लगा, चालीस रुपए एक साल में लगा है, और तीन साल में कितना हो गया पाँच सौ बीस, तो तीन साल में तीन साल का ब्याज लगा होगा, एक साल में चालीस तो तीन साल में चार दूनी आठ, चार तिया बारह, एक सौ बीस, एक सौ बीस ब्याज लगा है, तो मूलधन पक्का चार सौ रहा होगा। चार सौ रुपए यहां नहीं है, यहां नहीं है, दो ऑप्शन है। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे निकालना है, मूलधन इतना है, एक साल का ब्याज चालीस, चालीस बटे चार सौ इंटू हंड्रेड, दस परसेंट आपका राइट आंसर है। सिर्फ इतना सॉल्यूशन है, सिर्फ इतना है। यदि आप हमारे साथ प्रैक्टिस करते आ रहे हैं तो यकीन मानिए आपने क्वेश्चन देखा और उसका सॉल्यूशन आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये टाइप लगभग पूरा हो चुका है, इसको आप बनाने की कोशिश करें। सेम वही क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन है, तीन साल बाद इतना और पांच साल बाद इतना हो जाता है, तो दो साल का ब्याज कितना लगेगा, इन दोनों का डिफरेंस लगेगा, तो कितना आ जाएगा सोलह हज़ार आठ सौ और सोलह हज़ार आठ सौ अस्सी, सर बीस आया और सात सौ हो गया, तो इसमें से ये कितना हो गया, हम्म, अच्छा सत्रह, सत्रह नौ हो गया, और ये कितना हो गया पंद्रह में से चौदह गया एक, कितने साल में, दो साल में, ये पांच साल ये तीन साल, इन दोनों का डिफरेंस इतना आया, कितने साल में, दो साल में, तो एक साल में कितना आ जाएगा, दो साल का ब्याज ये है, एक साल का ब्याज बताना, दो निया अट्ठारह, दो छंग बारह, नौ सौ साठ रुपए हैं एक साल का ब्याज। अब बोलता है उसी धनराशि पर प्रिंसिपल निकालना है, एक साल का इतना है, ये कितने साल का है, तीन, तो तीन साल का ब्याज कितना हो जाएगा भाई, सर तीन साल का ब्याज कितना हो जाएगा, तीन का गुणा कर लेंगे तो छः दूनी बारह, छः तिया अट्ठारह, और नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये। दो हज़ार आठ सौ अस्सी तीन साल का हो गया है। और अमाउंट तीन साल का और पाँच साल का, तीन साल का कितना है? चौदह हज़ार आठ सौ अस्सी, चौदह आठ सौ अस्सी। और तीन साल का ब्याज कितना लगा है? दो हज़ार आठ सौ अस्सी। तो ये कितना रहा होगा प्रिंसिपल? बारह हजार नहीं रहा होगा, तभी तो तीन साल का ब्याज लग गया दो हज़ार आठ सौ अस्सी, तो इतना हो गया। बारह हजार मूलधन है, इस पर दस परसेंट की दर से चार वर्षों का साधारण ब्याज, दस परसेंट की दर से चार साल का पूछा है। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, बारह चौक अड़तालीस, एक जीरो एक जीरो और अड़तालीस सौ ना इसका राइट आंसर है। चलिए उम्मीद करते हैं ये टाइप समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। देखो बड़े प्यार से समझना, ये ना ऐसा क्वेश्चन है बहुत बार पूछा जाता है, बहुत टाइप से आप इसको बना सकते हैं। तो हम दो टाइप बनाएंगे, बताएंगे, या एक ही टाइप से समझ लो, एक्स वाले से ही समझो। सत्रह हजार दो सौ ये टोटल, आप किसी के पास इतने रुपए हैं सत्रह हजार दो सौ, वो जाता है एक बैंक में, बैंक ए और बैंक बी, दो बैंक हैं, इसमें दो वर्षों के लिए जमा करता है, टाइम ड्यूरेशन है दो साल। एक में जमा करता है, दोनों के लिए दो दो साल है। एक में ब्याज की दर है आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, दूसरे में है दस परसेंट। तो दो वर्ष बाद कितने रुपए, दो वर्ष बाद उसको मिलते हैं तीन हजार आठ रुपए। तो आठ परसेंट की दर पर उधार दी गई राशि निकालिए। तो हम मानते हैं ये बैंक में जो जमा किया है ना एक्स रुपए, कितना रुपया एक्स, यहां एक्स मान लिया तो इसको कितना मानेंगे, वाई नहीं मानना कभी भी, सत्रह हजार दो सौ माइनस एक्स मानो। ये एक्स ले गया तो ये कितना आया सत्रह, टोटल में से इसको घटा दिया तो ये आ गया। अब देखो प्रिंसिपल इतना है, मूलधन एक्स, मूलधन गुणित दर, दर कितनी है रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट प्लस इनटू मतलब मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ प्लस मूलधन मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ बराबर कितना, कितना ब्याज मिल रहा है, तीन हजार आठ रुपये। इसका ब्याज, इसका ब्याज दोनों को जोड़ दिया तो टोटल ब्याज हंड्रेड हंड्रेड कॉमन है, दो दो कॉमन है, तो टू बाय हंड्रेड ना हमने निकाल लिया, तो कितना आया eight x plus two by hundred निकाल लिया तो ये कितना आया सत्रह हज़ार दो सौ में एक जीरो और चिपका दो, दस का किया तो minus ten x is equal to three double zero eight, दो से डिवाइड कर दिया तो पंद्रह जीरो चार, हंड्रेड उधर तो पंद्रह जीरो चार डबल जीरो, एट एक्स में से चला गया टेन एक्स, कितना आया सत्रह हज़ार नहीं एक लाख बहत्तर हज़ार minus two x is equal to इतना, टू एक्स इधर आ गया ना, ये इधर आएगा एक लाख पचास हज़ार चार सौ, तो दोनों का डिफरेंस कितना आया सत्रह हज़ार दो सौ, एक लाख दो, एक लाख बहत्तर हज़ार माइनस एक लाख पचास हज़ार चार सौ, दोनों का डिफरेंस कितना आया डबल जीरो का डबल जीरो, छः में से चार गया, सॉरी दस में से चार गया छः, और ये कितना आया वन, और पंद्रह सत्रह में से पंद्रह गया दो, टू एक्स, तो एक्स से टू से डिवाइड कर दिया ना, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई one zero eight, one zero eight double zero x की वैल्यू आ रही है, और यही एक्स की वैल्यू तो पूछा है, तो one zero eight double zero x की वैल्यू है। इतना सॉल्यूशन है, ये तो हमने लिखा है। अब देखो यदि x से बनाते जा रहे हो ना तो इतना सॉल्यूशन तो आपको करना ही पड़ेगा, ये सॉल्यूशन करना पड़ेगा। एक मेथड और है, देखो वो मेथड होता है एलिगेशन मेथड। कब लगाते हैं? जब भी टोटल आपको पता है कितना है सत्रह हजार दो सौ, इस तरफ कितना है आठ परसेंट, इस तरफ कितना है दस परसेंट। ये एक साल का है ना, और ब्याज कितने साल का दिया है थ्री डबल जीरो एट, दो साल का दिया है, तो एक साल का ब्याज कितना होगा, इसका आधा, तो एक साल का ब्याज कितना निकल आएगा वन फाइव जीरो फोर, ये एक साल का निकल आया। अब ध्यान दो, ये एक साल का परसेंट, एक साल का परसेंट, टोटल परसेंट पता चल जाए, टोटल परसेंट कितना आएगा, टोटल कितना परसेंट का लाभ हुआ, तो एक साल का ब्याज इतना है, कितने रुपए पे, सत्रह हजार दो सौ पे, इंटू हंड्रेड परसेंट।
डबल जीरो से डबल जीरो, कितना परसेंट आ गया? लगभग लगभग लिख लो यहाँ पे one five zero four upon one seventy two percent. पूरा कटाने की जरूरत है नहीं। अब क्या करो आप, इन दोनों का डिफरेंस लो, उसको यहां लिखो, इन दोनों का डिफरेंस लो, यहां लिखो। कितना आ जाएगा डिफरेंस? कुछ और कटता है क्या? चार से कटता है ये, हाँ चार से कट जाएगा, चार से कटा लेते हैं, थोड़ा नंबर छोटा हो जाएगा। चार तिया बारह, तीन बचा, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचा, चार पंचे बीस, चार छंग चौबीस, चार चौक सोलह, चार तिया बारह। ठीक है भाई, तीन सौ छिहत्तर बटे तिरालीस, तीन सौ छिहत्तर बटे तिरालीस लिख लेते हैं इसको। चार तिया बारह, तीन बचा, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस, चार छंग चौबीस। चलिए अब देखिए इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं तो कितना आएगा, आठ तिया चौबीस, हासिल आई दो, आठ चौक बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, तीन सौ छिहत्तर में से एक चला गया, बचा कितना, दो और चार तीन सात, चार पाँच छः, चार तीन सात, बत्तीस बटे तिरालीस। बहुत बढ़िया। इन दोनों का डिफरेंस लिया तो कितना आ जाएगा, चार सौ तीस, चार सौ तीस दस से लेंगे तो कितना आएगा, चार सौ तीस माइनस तीन सौ छिहत्तर बटे तिरालीस, तो कितना आया, चार सौ तीस में चार और ये बयालीस, तीन दो पाँच, चौवन, चौवन बटे तिरालीस। ठीक है, चौबीस और तीस, चौबीस और तीस कितना हो गया, चौवन बटे तिरालीस। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब देखो ये रेशियो किसका आया है, प्रिंसिपल का, प्रिंसिपल का 43 से 43 कैंसल, किससे कटता है, दो से कटता है, सत्ताईस दूना चौवन, सोलह, टोटल कितना आ गया भाई, छः दूनी बारह और एक तेरह, हासिल आई एक, तिरालीस यूनिट। कितना यूनिट आया टोटल, तिरालीस यूनिट। टोटल कितना दिया है, सत्रह हजार दो सौ, तो एक यूनिट की वैल्यू इतनी, तो तिरालीस यूनिट की वैल्यू इतनी, तो एक यूनिट की वैल्यू बता देना चार चौक सोलह, चार सौ। तो आपको निकालना है आठ परसेंट की दर से कितना यूनिट है, सत्ताईस, सत्ताईस यूनिट की वैल्यू निकालनी है ना, तो सत्ताईस गुणे चार सौ, सात चौक अट्ठाईस, चार दूना आठ, दो दस, डबल जीरो, देखो वही आंसर आ रहा है ना, दस हज़ार आठ सौ। लेकिन याद रखो इसमें थोड़ा कैलकुलेशन परसेंट आपको बीच वाला टोटल परसेंट निकालना ही पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाँ भाई, अपन x से ही सॉल्व करते हैं, पूरा क्वेश्चन x से बनाया है तो x से ही सॉल्व कीजिए इसको। पंद्रह हजार रुपए की राशि का कुछ भाग बारह परसेंट की दर से तथा शेष भाग दस परसेंट की दर से ब्याज पर निवेशित किया गया। दो वर्ष के अंत में कुल ब्याज इतना है तो दस परसेंट प्रति दर से कितना धनराशि निवेश की गई। तो जो दस परसेंट से निवेश किया गया मान लेते हैं एक्स है, दस परसेंट की दर से, चलो ठीक है। अब देखो टाइम जरूरी नहीं है, ये टाइम लो, ये टाइम क्यों, दो साल का बोला है ना, ब्याज इतना है तो एक साल का ब्याज निकाल लो ना, कितना है वन फाइव जीरो फोर, क्योंकि इसका आधा कर दिया तो यहाँ इक्वेट ही वन फाइव जीरो फोर से करो, ये दो लिखने की जरूरत ही नहीं है। तीन साल के लिए बोलता है तो तीन से डिवाइड कर देते, चार के लिए बोलता है तो चार के लिए कर देते, क्योंकि दोनों का सेम है तो दो तो दोनों से कॉमन आ जाएगा, फिर डिवाइड करेंगे, इससे अच्छा हम लिखे ही क्यों उसको। तो ये बताओ, पूरा क्वेश्चन लिख लीजिए। पंद्रह हजार की धनराशि है, दो साल में कितना ब्याज मिल रहा है, तैंतीस चवालीस, तो एक साल में कितना मिला होगा, सोलह दूना बत्तीस, सात और दो, दो दूना दो एकम दो और दो छंग बारह, दो सत्ते चौदह, दो दूना चार, एक साल में इतना ब्याज मिल रहा है। अब किस पे किस पे निकालना है, दस परसेंट और बारह परसेंट। दस परसेंट की जो मूलधन है एक्स, इसको पंद्रह हजार माइनस एक्स कर लो। ये सब लिखना नहीं होता, हम आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं। अब डायरेक्ट करते हैं, देखो मूलधन प्रिंसिपल एक्स दस परसेंट प्लस पंद्रह हजार माइनस एक्स का बारह परसेंट बराबर ब्याज टोटल एक साल में कितना लग गया, सोलह सौ बहत्तर। हंड्रेड हंड्रेड कॉमन लेके इस तरफ कर देते हैं तो one six seven two double zero ten x. देखो पंद्रह दूना तीस, तीन जीरो तो था ही, पंद्रह दूना तीस कहाँ से तीन जीरो आ गया, पंद्रह दूना तीस हासिल आई तीन, पंद्रह एकम पंद्रह, तीन अट्ठारह माइनस बारह एक्स, ये इधर जाएगा इधर जाएगा टू एक्स और ये इससे कट जाएगा, तो कितना आया आठ सौ और ये कितना आ गया अड़सठ, अड़सठ और बारह X की वैल्यू कितनी आ गई, दो छंग दो चौक six four double zero. X की वैल्यू मतलब इसकी वैल्यू, यही तो निकालना है कि दस परसेंट की दर से कितना निवेश किया गया था, तो चौंसठ सौ। उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आया होगा। देखिए चार स्टेप में बन रहा है, ज़्यादा बड़ा है नहीं, तो इसी से आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इन क्वेश्चंस को बनाएंगे। दस हजार रुपये हैं, एक हिस्से को पंद्रह परसेंट ब्याज पर, शेष हिस्से को दस परसेंट साधारण ब्याज पर उधार दे दिया। पाँच वर्ष बाद कुल इतने रुपए मिले। पाँच साल में इतना मिला तो एक साल में कितना मिला होगा, तेरह सौ, तेरह पंचे पैंसठ, ठीक है। तो उधार दी गई राशियों का अंतर निकालना है। चलो ठीक है, तो कितना परसेंट है, पाँच परसेंट। एक्स की वैल्यू पंद्रह परसेंट प्लस दस हजार माइनस एक्स कितना परसेंट, दस परसेंट is equal to तेरह सौ। ये डबल जीरो उधर ट्रांसफर कर दिया, तेरह सौ के आगे दो जीरो, पंद्रह एक्स प्लस दस हजार के सामने तो एक लाख माइनस टेन एक्स, दोनों का डिफरेंस फाइव एक्स, एक लाख इधर कर दिया तो एक लाख तीस हज़ार में से कितना बचा, तीस हज़ार, तो x की वैल्यू पाँच छक्का तीस, छः हज़ार। तो ये कितना है, दोनों का डिफरेंस निकालना है ना। एक छः हज़ार आया, एक छः हज़ार आया, तो दूसरा कितना आ जाएगा, दस हज़ार में छः हज़ार घटा दिया चार हज़ार, तो दोनों का डिफरेंस कितना है, दो हज़ार। डिफरेंस कितना है, दो हज़ार है। आंसर कितना आया भाई, दो हज़ार आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला टाइप है, नेक्स्ट टाइप। एक धनराशि पर साधारण ब्याज की दर से पहले चार वर्षों के लिए पांच परसेंट, अगले तीन साल के लिए आठ परसेंट प्रति वर्ष एवं सात वर्षों की बाद के वर्षों के लिए अवधि के लिए दस परसेंट प्रति वर्ष। मतलब क्या है देखो, यदि राशि पर दस वर्षों में उपार्जित साधारण ब्याज इतना है, देखो दस साल में आपको ना दस साल ब्याज के लिए आपने डाल दिया कहीं पे, तो क्या बोलता है, पहले चार साल जो होंगे ना, पहले चार साल ये ये चार साल में आपको ब्याज मिलेगा पाँच परसेंट। अगर आपने थोड़ा पेशेंस और बनाया तो अगले तीन साल के लिए आपको मिलेगा आठ परसेंट। आठ परसेंट कितने के लिए, तीन साल के लिए, अगले तीन साल के लिए, यहां से तीन साल के लिए। अब यदि आपने थोड़ा पेशेंस और दिखाया ना तो टोटल सात वर्ष के बाद चार तीन सात वर्ष के बाद की अवधि के लिए कितना परसेंट प्रति वर्ष है? यहां से लेके आप जितने साल के लिए भी करो दस परसेंट प्रति वर्ष है। अब टोटल आप कितने साल के लिए करना चाह रहे हो? टोटल आप दस साल के लिए करना चाह रहे हो। कितने साल के लिए पहले ही हो गया है? चार तीन सात, तो बचा कितना? तीन साल। यही तो बस है। तो चलो इसी पे निकाल लेते हैं। देखो इस राशि पर दस वर्षों में उपार्जित साधारण ब्याज इतना है तो वह राशि कितनी है कहता है। तो देखो मान लो P पे पांच साल के लिए कितना परसेंट ब्याज मिला? पांच चौक बीस परसेंट, बीस परसेंट का ब्याज यहां पे मिल गया। यहां पे एक साल में आठ, तो तीन साल में आठ दिया चौबीस परसेंट का ब्याज मिला है। यहां पे दस साल एक पर एक साल के लिए, तो तीन साल में दस दिया तीस परसेंट। टोटल कितना परसेंट लग गया ब्याज? ब्याज कितना परसेंट लगा है? तीस बीस पचास, पचास और चौबीस चौहत्तर परसेंट, चौहत्तर परसेंट ब्याज लगा है। रुपए में कितना मिला है? अठारह सौ पचास रुपए। किससे कटेगा? सैंतीस से। सैंतीस दूना चौहत्तर, ये कितनी बार जाएगा? सात पंचे पैंतीस, सैंतीस पंचे पचास। दो परसेंट की वैल्यू पचास है तो वह राशि मतलब हंड्रेड परसेंट निकालना है ना। दो परसेंट की वैल्यू पचास तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू पाँच पंचे पच्चीस, ढाई हजार इसका राइट आंसर है भाई। चलिए उम्मीद करते हैं आपको ये बात समझ में आई होगी। चार साल, तीन साल, तीन साल, टोटल दस साल हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन है ऐसा ही। पाँच हजार की राशि को दस वर्षों के लिए साधारण ब्याज पर इस प्रकार उधार दिया जाता है कि ब्याज की दर पहले दो वर्ष के लिए छः परसेंट प्रति वर्ष, दो साल के लिए छः, तो टोटल कितना परसेंट मिल गया? दो साल में बारह परसेंट। और फिर अगले दो वर्षों के लिए आठ परसेंट, तो आठ दूनी सोलह परसेंट, ठीक है। और चार साल के लिए के बाद दो दो चार साल हो गए, इसके बाद के दस परसेंट वार्षिक हो तो दस परसेंट तो मिल रहा है, लेकिन चार साल के बाद दस साल होने में कितना साल है? छः, तो दस छंग साठ परसेंट। कितना ब्याज अर्जित करेगा? इतना परसेंट अर्जित करेगा। कितना हो गया? साठ, सत्तर, अस्सी, अठासी परसेंट। किस पर? मूलधन पर। मूलधन कितना है? पांच हजार।
डबल जीरो से डबल जीरो, चवालीस, कितना आ गया? चवालीस सौ आपका राइट आंसर है। सर ये थोड़ा समझ में नहीं आया, आपने फास्ट बता दिया। तो देखो पहले दो साल के लिए टाइम कितना है, दो साल, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था, छः परसेंट ना। फिर अगले दो साल के लिए आठ परसेंट था। अब दो दो चार साल के बाद के साल के लिए कितना है, दस परसेंट। टोटल कितना साल करना है, दस साल, चार साल हो गया, दो दो चार साल हो गया, कितना साल बचा है, छह साल, तो दस छंग साठ परसेंट। ये परसेंट टोटल आया, टोटल कितना परसेंट आया, अट्ठासी परसेंट। अट्ठासी परसेंट ब्याज लगेगा किस पे, इस पे, तो कितना परसेंट, कितना रुपया ब्याज लग गया, चवालीस सौ रुपये ब्याज मिल गए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम वही क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप सभी ट्राई करेंगे भाई। ये थर्टी नाइन क्वेश्चन को आप सभी ट्राई करें अपने अपने घरों में। ये भी वही क्वेश्चन है, एक साधारण ब्याज की तीन योजनाओं में निवेश करता है, ब्याज की दरें क्रमशः चार, छः और दस परसेंट हैं। पहली योजना में चार हजार रुपये निवेश किए गए, यदि पाँच वर्षों बाद कुल ब्याज इतना है तो तीसरी योजना में कितनी राशि निवेश की गई। ठीक है, चलो इसको बनाते हैं। दस हजार रुपये हैं, इसमें तीन योजनाओं में करना है, पहली, दूसरी, तीसरी। ब्याज की जो दर है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, वो चार परसेंट, छः परसेंट और दस परसेंट है। क्या बात है, बहुत बढ़िया। पहली योजना में चार हजार निवेश किए गए, मूलधन क्या है पहली योजना का, चार हजार। अब ये बताओ दस हजार में से चार हजार तो यहीं डाल दिया, तो बाकी दो के लिए कितना बच गया, छह हजार नहीं बचा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब टाइम क्या है, टाइम क्या है, पांच वर्षों बाद, पांच साल बाद, पांच साल, पांच साल, पांच साल। ये बताओ चार हजार तो यहाँ डाल दिया, टोटल दोनों के लिए छः हजार बचा। मानते हैं तीसरी योजना एक्स है, कितनी है एक्स, या इसको एक्स मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, ये एक्स मान लिया तो ये कितना हो जाएगा, छः हजार दोनों को मिला के था, छः हजार दोनों मिला के था, ये एक्स ले गया तो ये कितना हो जाएगा, छः हजार माइनस एक्स नहीं हो जाएगा। आप कहेंगे बिल्कुल हो जाएगा सर, इसमें क्या दिक्कत की बात है। अब देखो आप सभी जानते हैं क्या, P R T upon hundred, मूलधन गुणित दर गुणित समय। अब देखो पाँच साल में इतना ब्याज लगा है, हाँ या ना, तो हम ये देख लेते हैं, पाँच से डिवाइड भी कर सकते हो ना इसको, पाँच पंचे पच्चीस, पाँच छक्का तीस, एक साल में इतना लगा होगा, तो ये पाँच की कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी, पर हम चलो कर लेते हैं। मूलधन गुणित दर चार परसेंट प्लस समय प्लस मूलधन गुणित दर इंटू समय, मूलधन गुणित दर इंटू समय बराबर अट्ठाईस सौ। चलो ये तो अपना इक्वेशन आ गया पूरा का पूरा, बहुत बढ़िया। पाँच बटे सौ, पाँच बटे सौ, पाँच बटे सौ तो सब में कॉमन है, आपको दिखाई पड़ रहा है, तो पाँच बटे सौ निकाल लेते हैं ना। और कुछ निकल सकता है क्या? निकल बहुत सारी चीज़ें सकती हैं, जैसे पाँच चौक बीस, छः पंचे तीस, तो दस से दस भी निकल सकता है। देखो ऐसा कर लेते हैं, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, पाँच छक्का तीस, तीस में से जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ये जीरो से जीरो कैंसिल नहीं हो गया, तो कितना बचा भाई सर? हम एक बटा दस निकाल लेते हैं। अब देखो कितना बचा, एक बटे दस निकाल लिया तो पाँच चौक बीस, बीस चौक अस्सी, पाँच चौक बीस, बीस चौक अस्सी, अस्सी के आगे दो जीरो प्लस ये दस तो निकाल लिया, बचा कितना, थ्री एक्स नहीं बच गया, प्लस पाँच, पाँच छक्का तीस, तीस हज़ार, छः हज़ार में पाँच का गुणा किया तो तीस हज़ार, माइनस फाइव एक्स, ये टेन तो बाहर निकाला हुआ है, is equal to two eight double zero. ठीक है, ये टेन यहाँ चला जाएगा, two eight zero zero zero. अब देखो ये आठ हज़ार को भी ना इस तरफ ट्रांसफ़र कर देते हैं, या तीस हज़ार और आठ हज़ार अड़तीस हज़ार, ऐसा लिख लो, अड़तीस हज़ार माइनस फाइव एक्स में से थ्री एक्स चला गया तो माइनस का two x is equal to इतना, टू एक्स इधर चला जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो टू एक्स बराबर अड़तीस में से अट्ठाईस चला गया दस हज़ार, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई पाँच हज़ार, कितनी आ गई पाँच हज़ार। इस x की वैल्यू पाँच हज़ार है तो तीसरी पे निवेश की गई राशि पूछा है। पाँच हजार घटा दिया छः हजार में से तो कितना आ गया, एक हजार नहीं आ गया। आंसर कितना हो गया, एक हजार आपका राइट आंसर है। देखो सिर्फ यही तीन चार स्टेप होते हैं ये वाले क्वेश्चन में। ये तो क्वेश्चन में दिया गया है ना, ये तो जो दिया है वही लिखा है हमने, ये सॉल्यूशन नहीं है, सॉल्यूशन सिर्फ इतना है। तो इतना तो करना पड़ेगा यदि आप थोड़ा इजी मेथड चाहते हैं, फास्ट चाहते हैं, कैलकुलेशन स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, एलिगेशन मेथड हमने बताया है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भाई क्या कहता है, एक व्यक्ति साधारण ब्याज पर नौ हजार रुपए को तीन भाग में तीन परसेंट, चार परसेंट, छह परसेंट की दर से निवेश करता है। नौ हजार रुपए को, ये नौ हजार है ना, तीन भाग में निवेश कर रहा है, पहला, दूसरा और तीसरा। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, तीन परसेंट, चार परसेंट और छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है। एक वर्ष के अंत में तीनों मामलों में उसे समान ब्याज प्राप्त होता है, तो छह परसेंट पर निवेशित की गई राशि कितनी है। चलो देखो, मान लो मूलधन कितना है, ए है, ये बी है, ये सी है, टाइम क्या है, एक एक एक, तो ब्याज तो बराबर है कहता है, तो इसका ब्याज कितना निकल जाएगा, साधारण ब्याज simple interest, मूलधन principal into rate of interest, time तो एक ही है तो लिखने की जरूरत नहीं है, बराबर है बी इंटू फोर परसेंट बराबर है सी इंटू सिक्स परसेंट। ये बताओ, ये परसेंट से परसेंट से परसेंट कैंसिल, तो क्या आया, three A is equal to four B is equal to six C. अब देखो हमने आपको एक चीज़ बताई है, जब भी ऐसा बराबर आता है ना तो रेशियो निकालते हैं, वो निकाला कैसे जाता है, रेशियो वाले चैप्टर में बताया है। ए बी सी रेशियो निकालना है ना, ए का चाहिए ना तो ए को अपना चीज़ नहीं पसंद, इसको छुपा लो, बाकी का पसंद है तो छः चौक चौबीस। बी को अपनी वस्तु नहीं पसंद, अपनी चीज़ नहीं पसंद भाई, बी को ये नहीं पसंद, छः और तीन पसंद है, छः दूनी बारह, छः तिया अट्ठारह। सी को ये नहीं पसंद तो चार तिया बारह, किससे कट जाएगा, कुछ कॉमन है, छः कॉमन है, छः चौक चौबीस, छः दूनी बारह, छः तिया अट्ठारह, छः दूना बारह।
टोटल ए बी सी की यूनिट में कितनी आ गई, चार तीन सात दो नौ यूनिट, नौ यूनिट आई है टोटल मिलाकर। और टोटल दिया कितना गया है, नौ हजार रुपये। एक यूनिट की वैल्यू एक हजार रुपये। क्या पूछा है, छः परसेंट पर निवेशित की गई राशि, छः परसेंट मतलब सी पर, सी पर कितना यूनिट, दो यूनिट, तो दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक यूनिट की वैल्यू एक हज़ार, दो यूनिट की वैल्यू दो हज़ार नहीं हो जाएगी। आप बताओ आंसर कितना आया, टू थाउजेंड रुपीज इसका राइट आंसर है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िएगा। सत्ताईस हजार रुपए की राशि को दो भागों में ए और बी में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि दो साल और चार साल बाद ए और बी पर प्रतिवर्ष पंद्रह परसेंट की दर से साधारण ब्याज बराबर है। चलो देखो, सत्ताईस हजार रुपए हैं, ऐसे ही लिखा करो जैसे हम लिखते हैं ना, तो ज़्यादा आपको समझ में आएगा। ए और बी में इस प्रकार विभाजित किया जा रहा है कि दो साल और चार साल बाद, ये ए है ये बी है, ए में निवेशित किया गया है मान लो एक्स रुपए और बी में कितना सत्ताईस हजार माइनस एक्स ये निवेशित किया गया होगा प्रिंसिपल। दो साल टाइम ड्यूरेशन है इसके लिए दो साल, इसके लिए है चार साल। रेट ऑफ इंटरेस्ट है पंद्रह परसेंट और कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट। दोनों का साधारण ब्याज क्या है, बराबर है। अच्छा बराबर है ना, तो हम ऐसा नहीं कह सकते क्या, इसको अभी छोड़ दो, देखो हम ऐसा नहीं कह सकते कि ये पी वन ए है, मूलधन कितना है, प्रिंसिपल ऐसा है मान लो, तो ए का पंद्रह दो साल में पंद्रह परसेंट, बी का चार साल में पंद्रह परसेंट के बराबर है। मूलधन गुणित दर गुणित समय बराबर मूलधन गुणित दर गुणित समय, क्योंकि बराबर है, साधारण ब्याज बराबर है कहता है, तो पंद्रह परसेंट से पंद्रह परसेंट नहीं कट गया, दो एकम दो दूना, तो कितना आ गया, A upon B is equal to two by one नहीं आ गया। ए और बी का रेशियो कितना आ गया, two is to one. Total A अनुपात B, A is to B कितना आ गया, टू इज टू वन. जहां पे टोटल आप मिलाएंगे तो कितना यूनिट हो रहा है, थ्री यूनिट।
और टोटल है कितना, सत्ताईस हजार। एक यूनिट की वैल्यू तीन निया सत्ताईस, नौ हजार, नौ हजार रुपये है एक ही, एक यूनिट की वैल्यू, तो ये कितना आ जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह हजार, और इसके पास कितना आ जाएगा, नौ हजार आ जाएगा, नहीं आ जाएगा। चलो तो क्या पूछता है, ए और बी पर एक साथ कुल कितना ब्याज प्राप्त होगा। हाँ ठीक है, तो ए का ब्याज देख लेते हैं, उतना ही ब्याज तो बी का भी है, दोनों को जोड़ देंगे। तो ए का ब्याज कितना हो जाएगा, अट्ठारह हजार पे पंद्रह दूना तीस परसेंट ब्याज लग रहा है। ये तो ए का ब्याज हो गया, बी का ब्याज भी तो सेम होगा, तो दो से गुणा कर लेंगे, अठारह दूना छत्तीस, अठारह तिया चौवन, चौवन दूना एक सौ आठ और डबल जीरो, दस हजार आठ सौ रुपये आपका आंसर है। क्यों ऐसा किया है, दो से गुणा क्यों किया, क्योंकि इसका जितना ब्याज है उतना ब्याज उसका भी है, तो दोनों को जोड़ देते हैं, जोड़ देते हैं मतलब दो से गुणा कर देते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भाई। अच्छा ये क्वेश्चन चेक करेंगे। यदि ए द्वारा साधारण ब्याज वार्षिक 10% की ब्याज की दर से तीन वर्षों के लिए इक्यानवे हजार इक्यानवे सौ का निवेश करके प्राप्त कर की गई धनराशि बी द्वारा साधारण ब्याज पर वार्षिक 8% की दर से पाँच वर्षों के लिए एक निश्चित राशि का निवेश करके प्राप्त की गई राशि के बराबर है, तो बी द्वारा निवेश की गई राशि का 90% ज्ञात करें। चलो देखो, ए है ना, पी कितना, इक्यानवे है सौ, इक्यानवे सौ निवेश करता है, इन्वेस्ट करता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था, दस परसेंट। कितने टाइम ड्यूरेशन के लिए, तीन टाइम, तीन इयर्स के लिए, ठीक है। बी क्या करता है, इसी रेट बी क्या करता है, आठ परसेंट की दर पर आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, पांच वर्ष के लिए निवेश करता है, इन्वेस्ट करता है पांच साल के लिए, किसी निश्चित राशि पर, मतलब एक्स पर मान लेते हैं, दोनों का simple interest बराबर है। निवेश की गर, नि, निवेश कर प्राप्त की गई राशि के बराबर है। प्राप्त की गई राशि मतलब अमाउंट। भाई आप देखो, आप निवेश किए और ब्याज बराबर है नहीं कह रहा, वो ये बता रहा है कि जितना हो गया दो साल तीन साल में इसकी राशि जितनी हो गई वो बराबर है इसकी राशि के। तो ये बताओ हमको, इसकी राशि तीन साल में कितनी हो जाएगी, अमाउंट कितना आएगा? अमाउंट दस या तीस तो परसेंट ब्याज लग गया, अमाउंट कितना हो जाएगा? इक्यानवे सौ है, दस या तीस परसेंट ब्याज लग गया तो अमाउंट एक सौ तीस परसेंट नहीं हो जाएगा। आप बताओ, ये अमाउंट हो गया, ये बराबर है किसके? ये बराबर है किसके? इस एक्स के आठ पंचे चालीस परसेंट तो ब्याज लग गया, इसके अमाउंट के, इसका अमाउंट कितना हो जाएगा? इसका एक सौ चालीस परसेंट। सर नहीं समझ में आया हमको, ये बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट इतना है, टाइम इतना है, simple interest परसेंट में क्या आएगा? simple interest परसेंट में दस या तीस परसेंट और ये कितना आएगा? आठ पंचे चालीस परसेंट। तो अमाउंट परसेंट में कितना आएगा? परसेंट में अमाउंट, अमाउंट इन परसेंट आप जानते हैं हंड्रेड परसेंट में इसको जोड़ देते हैं तो एक सौ तीस परसेंट, हंड्रेड परसेंट में इसको जोड़ देते हैं तो एक सौ चालीस परसेंट। ये अमाउंट मिश्र धन आ गया और मिश्र धन रुपए में कितना आ जाएगा? इक्यानवे सौ का एक सौ तीस परसेंट बराबर एक्स का एक सौ चालीस परसेंट। बहुत बढ़िया। तो बी द्वारा निवेश की गई राशि का नब्बे परसेंट निकालना है। बी द्वारा निवेश की गई राशि ये है, एक्स कितना आएगा? हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल ना, इक्यानवे सौ into one thirty upon one forty. इस एक्स का, ये एक्स नहीं निकालना, ये निवेश कितना किया है ये नहीं निकालना, इसका नब्बे परसेंट, एक्स का नब्बे परसेंट, एक्स का मतलब गुणा नाइन्टी नाइन्टी परसेंट, तो इसका नाइन्टी, इस तरफ नाइन्टी परसेंट गुणा किया है तो इस तरफ भी नाइन्टी परसेंट करो। ये निकालना है आपको। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसल, ये डबल जीरो से डबल जीरो कैंसल, कितनी बार जाएगा, सात दूना तेरह सत्ते इक्यानवे, और, और तेरह का स्क्वायर कितना आ गया, one sixty nine into nine, ninety upon two, तो नौ निया इक्यासी हासिल आई आठ, नौ पंचे पैंतालीस, नौ छक्का चौवन, चौवन और आठ बैसठ, नौ एकम नौ, नौ छः पंद्रह, और ये जीरो का जीरो बटे दो, ये दो, दो सत्ते चौदह, दो छंग बारह, दो सुनम दो पंचे, seven six zero five rupees इसका राइट आंसर है भाई। अब देखो ध्यान दो, हमने तो ये सिर्फ आपको समझाने के लिए बताया है, एक्चुअल में क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हुआ था, एक्चुअल में सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट हुआ है। ये सब समझाने के लिए लिखा है ऊपर आपको, ये सॉल्यूशन है, सिर्फ ये सॉल्यूशन है बस। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा आपको। हमने कहा ना हम आपको 40 प्लस क्वेश्चन कराने वाले थे, 43 टोटल क्वेश्चन आज के लिए था। एक क्वेश्चन शायद और, हाँ एक क्वेश्चन और बचा है, ये देखिए, ये क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन क्या कहता है, हम आपको हिंट दे देते हैं। एक व्यक्ति अपने दो बच्चों जिनकी आयु 9 वर्ष और 13 वर्ष है के बैंक खातों में 21,750 रुपए की धनराशि इस प्रकार निवेशित करता है ताकि 21 वर्ष की आयु होने पर 4.5 वार्षिक दर से इनको समान धन प्राप्त हो। तो छोटे बच्चे का भाग ज्ञात करें। देखो उसके पास है 21,750 रुपये, पहले भाई पर और दूसरे पर कुछ निवेशित करता है कि 21 वर्ष की आयु होने पर, ये 13 वर्ष है और एक 9 वर्ष का है, एक भाई है 9 वर्ष का, दूसरा है 13 का, उसको 21 होने के लिए कितना अभी बाकी है, तो उसका टाइम कितना बाकी है सर, 9 घटा दिया ना तो 12 साल, इसको 12, इसको 21 होने के लिए कितना बाकी है, 7 और 1 8, तो हम्म 12 और 8, इसके पास कितना टाइम है 12 और इसके पास है 8, कितना है भाई सर ब्याज की दर है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है साढ़े चार परसेंट, रेट ऑफ इंटरेस्ट है साढ़े चार परसेंट। अब देखो, इनको समान धन प्राप्त हो, समान धन प्राप्त हो, इसका मतलब क्या, ब्याज समान ना हो, इस पे जो धन है, अमाउंट है, वो बराबर प्राप्त हो। तो ये बताओ इस पे कितना परसेंट ब्याज मिल रहा है, तो बारह पंचे साठ, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और साठ, अड़तालीस और छः चौवन परसेंट, आठ पंचे चालीस, आठ चौक बत्तीस, छत्तीस परसेंट ब्याज इतना मिल रहा है, इस पे ब्याज इतना मिल रहा है। मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, इसको ए रुपए मिला, इसको बी रुपए मिला, तो ए पर ये ब्याज मिल रहा है, अमाउंट कितना हो जाएगा, अमाउंट मिश्र धन एक सौ चौवन परसेंट, ए का एक सौ चौवन परसेंट बराबर है बी के एक सौ छत्तीस परसेंट के। तो किससे कटेगा ये आप देखेंगे सर, चार चार से कट जाएगा, चार तिया बारह, तीन बचा, चार से नहीं कट रहा, चार से नहीं कट रहा, दो से कटेगा, दो सत्ते चौदह, दो सत्ते चौदह, दो छंग बारह, दो अट्ठे सोलह। चलो और किससे कटेगा, सत्रह चौक अड़सठ और ग्यारह सत्ते सतहत्तर, और किसी से नहीं कट रहा। तो ए और बी की वैल्यू कितनी आ गई, अड़सठ बटे सतहत्तर। यहाँ पे देख लेते हैं, कुछ गड़बड़ थोड़ी ना है। बारह चौक अड़तालीस, बारह पंचे साठ, शून्य हासिल आई छः, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और छः चौवन, ठीक है। आठ पंचे चालीस, हासिल आई चार, आठ चौक बत्तीस, चार छत्तीस, एक सौ छत्तीस परसेंट, एक सौ चौवन परसेंट, जीरो से जीरो कैंसल, दो सत्ते चौदह, दो सत्ते चौदह, दो छंग बारह, दो अट्ठे सोलह, ठीक है। चलो दोनों का रेशियो इतना आ गया। अब देखो टोटल कितना हो रहा है, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, हासिल आई एक, सात दूनी चौदह, ये आपका टोटल यूनिट आया। और रुपए में कितना दिया है, इक्कीस हजार सात सौ पचास रुपये।
हम देखते हैं ये किससे कटेगा। पाँच दूना दस, पाँच निया पैंतालीस, उनतीस यूनिट की वैल्यू, पाँच चौक बीस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पंचे पच्चीस, उनतीस से कितनी बार जाएगा, उनतीस एकम उनतीस, तेरह चौदह, उनतीस पंचे, एक यूनिट की वैल्यू डेढ़ सौ। तो आपसे क्या पूछा है, छोटे बच्चे का भाग ज्ञात करें। छोटा बच्चा कौन है, नौ वर्ष वाला, जिसको बारह साल का टाइम मिला, बारह साल बाद धन मिलेगा, वो है ना छोटा। तो उसका धन कितना है, ए का शेयर अड़सठ, एक यूनिट की वैल्यू पचास, तो अड़सठ यूनिट की वैल्यू अड़सठ गुणित एक सौ पचास, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और पंद्रह पंचे पचहत्तर, पंद्रह छक्का नब्बे, नब्बे दस सौ, एक सौ दो, one zero two double zero इसका राइट आंसर है भाई। उम्मीद करते हैं ये साधारण ब्याज जो है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। पूरे के पूरे 44 क्वेश्चन जैसा हमने आपसे प्रॉमिस किया था, ये क्वेश्चन तो समझाया था ना, पूरे 40 प्लस क्वेश्चन, टोटल 44 क्वेश्चंस आपको हमने यहाँ पे करवाए हैं। एक एक टाइप सारा का सारा एकदम बेसिक से क्लियर किया है। अब कोई सा भी एग्जाम आप दें, सारे में, सभी एग्जाम्स में साधारण ब्याज आप एकदम अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।